मुंबई नाकपूर एक्सप्रेसवे जिसको हम महारास्टर समरीदी महामार के नाम से जानते है जो मुंबई के दो सबसे बड़े सहर इंडिया का फाइनेंसियल सिटी मुंबई को नाकपूर से कन्येक्ट करेगा एक 6 लेन का 701 किलोमेटर लंबा फुली एकसेस कंट्रोल एक् एक्सप्रेसवे के आ जाने से इसे टोटल 46,000 करोड रूपीज में बनाया जा रहा है एक्सप्रेसवे के निर्मान के लिए 8603 हेक्टियर का लैंड को एक्क्वाइर किया गया है एक्सप्रेसवे का डिजाइन स्पीड 150 किलोमेटर परती घंटा होगा जो इंडिया लाज़ जाएगा जिससे नए इंप्लॉइमेट भी जेनरेट होंगे महारास्टर स्टेट रोड डेवलेक्मेंट कोर्परेशन इन्सोट MSRDC ने टोटल 20,820 हेक्टियर लैंड एक्वाइर किया था जिसमें 8,520 हेक्टियर लैंड एक्सप्रेसवे के लिए यूज किया जाएगा और 2019 में रोड कंस्ट्रक्शन को स्टार्ट किया गया बात करे करेंटली प्रोग्रेस की तो नागपूर से सिरुडी तक का 520 किलोमेटर लंबा स्ट्रेच को इस महीने यानि के मई 2021 में ऑपरेशनल करने का प्लैन है और पूरा ऑपरेशनल 2022 मई तक किया जाएगा मुंबई नोटिफिकेशन के लिए 900 करोड रुपीज खर्च किया जाएंगे एक्सप्रेसवे के दोनों तरफ 12.68 लाग ट्रीज लगाए जाएंगे 12.87 लाग प्लांट्स और 3.87 लाग स्रॉप्स जिसे ड्रीप इरिगेशन के हल्प से इरिगेट के जिसे ड्रीप इरिगेशन के ताकि जब भी मैं कोई न्यूव वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंद मिल जाएंगे लाइक करें दोस्तों वीडियो को सेर करें अपने प्रेंड के साथ जैहिंद